नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से। और आज का वीडियो थोड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है, कुछ आपको समझाने की कोशिश करूंगा और कुछ बताने की कोशिश करूंगा कि आपको भेड़ चाल में नहीं फंसना। किसकी भेड़ चाल, किसके माया जाल में नहीं फंसना? elon musk के। पहले आपने क्रिप्टो में पैसा गवाया, फिर आपने डोजकॉइन में पैसा गवाया, उससे पहले बिटकॉइन इन्होंने कहा मेरे मैंने खरीदे हैं, हम सभी बिटकॉइन के पीछे भागे, फिर पता चला इन्होंने तो आपने निकाल दिए और हम सभी फंस के रह गए। फिर डोजकॉइन में आया, फिर आस्ता आस्ता कभी शिबा इनु के था, कभी फ्लोकी की फोटो लगा रहे थे Twitter पे। फिर अब पिछले कुछ दिनों में Twitter का नाम ही चेंज कर दिया, एक्स रख दिया। एक्स रख, एक्स क्यों रखा ये भी आपको बताने की कोशिश करूंगा, कुछ एनालाइज करने की कोशिश करूंगा और यकीन है मुझे भविष्य में आप यही कुछ होते हुए देखोगे। इसका भी चैलेंज करता हूं, वीडियो को सेव करके रख लेना, भविष्य में काम आएगा। आपको गलानी नहीं होगी, पश्चाताप नहीं होगा कि हम किसी ऐसे बंदे को फॉलो कर रहे थे जिसने खाली <laughs> हमारे साथ क्या किया, झूठ बोला। वैसे आज तक मैंने जब जब जो जो कहा है तब तब सो सो हुआ है और फ्यूचर में Twitter के साथ भी ये सब कुछ होने वाला है। Twitter मतलब एक्स। और आपको क्या नहीं करना, आपको दूसरों के पे चेक देख के, दूसरों के पैसे देख के, दूसरों के स्क्रीनशॉट देख के आपको Twitter ब्लू सब्सक्राइब नहीं करना। फिर करना क्या अगर वह सब्सक्राइब नहीं करना, क्योंकि वहां से आपको चेक मिले ना मिले, लेकिन अगर आपने Twitter में पैसे देने हैं तो आपको एक तरीका बताऊंगा जिससे आपको आने वाले समय में काफी बेनिफिट हो सकता है। तो वीडियो के अंत तक बने रहोगे, काफी कुछ आपको सीखने को मिलेगा। और दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर करना, क्योंकि मेरा मकसद इस वीडियो को बनाने का सिर्फ यही है, कहीं ना कहीं जो आ, मैंने एक वीडियो पोस्ट किया था जिसमें मैंने कहा था कि कुछ पॉन्जी स्कीम्स जो हैं वो इलीगल होती हैं और कुछ पॉन्जी स्कीम्स लीगल होती हैं। तो मैं यहीं से शुरुआत करता हूं, हालांकि मैं सीधा टॉपिक पे चलना चाहता था लेकिन आपको थोड़ा सा समझा दूं, यहीं से शुरुआत करता हूं दोस्तों। इन्फ्लुएंसर, जी हाँ, इन्फ्लुएंसर का काम क्या होता है? इन्फ्लुएंसर का काम होता है इन्फ्लुएंस करना। कई बड़े इन्फ्लुएंसर होते हैं, जैसे एक्टर्स हो गए, हॉलीवुड का एक्टर होगा, बड़ा इन्फ्लुएंसर होगा, उनकी मूवीज लगेंगी, करोड़ों में कमाएंगी। अभी जैसे आपने दो मूवीज देखी थी, बारबी और आ, बारबी लगी, मतलब तकरीबन आठ से दस हजार करोड़ का काम किया है, एक डेढ़ बिलियन डॉलर का बताया जा रहा है। और ओपेनहाइमर का भी जो है बताया जा रहा है कि तकरीबन सात आठ सौ मिलियन डॉलर का किया है। वहीं इंडियन मूवीज पठान तीन चार सौ करोड़, अक्षय कुमार की मूवीज सौ डेढ़ सौ करोड़ और अमिताभ बच्चन की मूवीज करोड़ों में। तो इंडियन एक्टर्स जो है करोड़ों में कमाते हैं, बॉलीवुड हजारों करोड़ में कमाते हैं। होता क्या है, खुद कुछ भी नहीं करते, सब कुछ वीएफएक्स का कमाल है। जितना बड़ा वीएफएक्स, जितना बढ़िया वीएफएक्स, उतने ज्यादा पैसे। और ये क्या है, ये हमारी लाइफ में इन्फ्लुएंसर का काम करते हैं। अब आप क्या हो, आप भी इन्फ्लुएंसर हो, मैं, आप, हम सब क्या हैं, इन्फ्लुएंसर हैं। आप कैसे इन्फ्लुएंसर हो? आप कोई प्रोडक्ट मार्केट से परचेज करते हो, आपको अच्छा लगता है, अपने यारों दोस्तों रिश्तेदारों को बताते हो भाई मैंने ये प्रोडक्ट खरीदा तो अच्छा है, ये गाड़ी खरीदी अच्छी है, ये मैंने टूथब्रश लिया, ये मैंने कैमरा लिया, ये मैंने मोबाइल लिया, ये ये क्या है? इन्फ्लुएंस कर रहे हो आप अपने दोस्तों को, बदले में वो आपको क्या दे रहे हैं? कुछ नहीं दे रहे। लेकिन बड़े इन्फ्लुएंसर जब कोई काम करते हैं, वो भी आपने कैसे ये देखा कि ये मोबाइल अच्छा है? क्योंकि वो उस, उसकी एडवर्टीजमेंट अमिताभ बच्चन ने की थी। कौन बनेगा करोड़पति में, जो करोड़पति बनता है वो इतने पैसे नहीं लेता जितने पैसे अमिताभ बच्चन होस्ट करने के लेते हैं। सात आठ सौ करोड़, पांच सौ, सात सौ, आठ सौ करोड़, कुछ ऐसी फिगर है जब वो टोटल लेते हैं जितना वो होस्ट करते हैं। ऐसे ही बिग बॉस सलमान खान होस्ट करते हैं, करोड़ों के हिसाब से लेते हैं, लेकिन विनर को करोड़ मिलता है? नहीं मिलता। मतलब जो दुधारू गाय हैं, जो पैसा कमा के दे रही है, उनको पैसा नहीं मिलता। पैसा किनको मिलता है? जो इन्फ्लुएंसर होते हैं। इसीलिए इन्फ्लुएंसर का बहुत बड़ा रोल है। अब आती है पॉन्जी स्कीम, जो मैं पॉन्जी स्कीम की बात कर रहा था। पॉन्जी स्कीम क्या है? पॉन्जी स्कीम है इन्फ्लुएंसर्स जब कुछ इन्फ्लुएंस करने के लिए आगे आते हैं तो उनको बदले में रिवार्ड दिए जाते हैं। लीगल वे में अमिताभ बच्चन कर रहा है, लीगल वे में बॉलीवुड एक्टर कर रहा है, लीगल वे में हॉलीवुड एक्टर कर रहा है, सब लीगली कर रहे हैं। पैसा तो ले रहे हैं लेकिन क्या कर रहे हैं, आपको बता रहे हैं साथ में, ये चीज ऐसी है, ये चीज वैसी है, करना है करो, नहीं करना ना करो, आपको कोई जबरदस्ती नहीं कर रहा। बदले में ऐसा नहीं है उनको कमीशन दी जा रही है, नो। स्विगी क्या है, स्विगी भी वही काम कर रही है, जोमैटो क्या उसने भी यही वही काम किया, ब्लिंकिट किया उसने भी वही काम किया है। ये सभी ने इन्फ्लुएंसर्स की यूज किया है, पॉन्जी स्कीमें चलाई हैं। क्योंकि मैं Twitter क्या कर रहा है, ये पॉन्जी स्कीम चला रहा है, लेकिन पॉन्जी स्कीम में आड़ आड़ में ये क्या कर रहा है ये आपको समझना पड़ेगा। ये इन्फ्लुएंसर्स की मदद ले रहा है, ये वो कर रहा है जो लीगली सही है। <coughs> यस, जो लीगली सही है। दोस्तों, आप किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हो, किसी नामचीन हलवाई के पास जाते हो, किसी बढ़िया सी हलवाई की दुकान पे जाते हो, आप वहां पे मिठाई लेते हो, आपसे दो सौ रुपया, तीन सौ रुपया, पांच सौ रुपया चार्ज किया जाता है। आप स्विगी के माध्यम से लेते हो तो आपको एक सौ पच्चीस, एक सौ पचास, दो सौ रुपए का डिस्काउंट दिया जाता है। कभी उस हलवाई से पूछो कि भैया मैं तेरे पास डायरेक्ट आ रहा हूं, तू मुझे नहीं दे रहा, तू स्विगी को क्यों दे रहा है? तो जो ये जो बातें बनाते हैं ना कि ये मार्जिन्स होते हैं, ये होते हैं, ये सब मनगढ़ंत बातें हैं। असल में क्या है, असल में क्या समझना पड़ेगा, स्विगी दुकानदार को पैसे पूरे दे रहा है क्योंकि वो नामचीन दुकान है। वो क्यों स्विगी से कम लेगा? स्विगी उसको क्या दे रहा है? चीज तो उसकी पैसे भी बिक रही है। तो वो स्विगी से क्या कर रहा है, स्विगी अपनी पॉकेट से पैसे डाल के दे रहा है। अब स्विगी को क्या चट्टी पड़ी है? स्विगी को चट्टी ये पड़ी है, अगर वो पर्सन टू पर्सन जाएगा, लोगों से लोगों तक जाएगा, उनको बताएगा भैया मेरा प्रमोशन कर दो, तो लोग हेजिटेट करेंगे। तो वो क्या करता है, खाने के पैसे दे रहा है। और जितना आप खा रहे हो, आज एक और बात याद रखना, जितना आज आप खा रहे हो इससे ज्यादा पैसा आप उनको वापस करोगे। यस, जितना बेनिफिट आज आप उनसे ले रहे हो उससे ज्यादा पैसा आपने वापस करना है। जितना आपने जोमैटो का खाया उससे ज्यादा आपने जोमैटो को दिया है। जितना आप ब्लिंकिट में फायदा ले रहे हो उससे ज्यादा आप रिवार्ड दोगे। कैसे दोगे? इन सभी कंपनियों का पर्पज है लिस्ट होना, कल को स्टॉक मार्केट पे जाना, और जब ये वहां पे दो चार पांच हजार करोड़ का इशू लाएंगी तब आपको समझ में आएगा आपके साथ क्या हुआ है। क्योंकि कुछ स्टेक इनका फॉरेन इन्वेस्टर्स है, फॉरेन इन्वेस्टर्स ने इन कंपनी को हजार, डेढ़ हजार, दो हजार करोड़ रुपया दिया हुआ है। दो हजार करोड़ में से ये पांच सात सौ करोड़ इन्होंने दो तीन साल में खर्च करना है मुझे और आपको खिला खिला के। उसके बाद इन्होंने आईपीओ लाना है, स्टॉक मार्केट में कंपनी को लिस्ट कराना है, लिस्टिंग के पैसे उठाने हैं, उन इन्वेस्टर्स को एग्जिट देना है, अपना हिस्सा अपने पास रखना है, और जितना हमने खाया है हमें लगा कि इस कंपनी के शेयर आ रहे हैं, हमें शेयर में इन्वेस्ट करना चाहिए। ये है सारी कहानी। और अब Twitter क्या कर रहा है? Twitter ने बड़े-बड़े इन्फ्लुएंसर्स को पैसे देने शुरू किए हैं। सबसे पहले इसने Twitter का नाम खत्म किया, एक्स डॉट कॉम किया। क्यों किया, इसका आपको समझना पड़ेगा। ब-, भारी भरकम पैसा देके एक्स डोमेन खरीदी गई, सिर्फ इसलिए खरीदी गई क्योंकि Twitter सेम नाम से अगर कल स्टॉक मार्केट में आता तो शायद शेयर बेचने में उनको दिक्कत होती। और कुछ सालों में आप देखोगे एक्स डॉट कॉम फिर स्टॉक एक्सचेंजेस पे आएगा। elon MUSK का काम है पैसा बनाना, elon MUSK का काम पैसा बांटना नहीं है। बाकी कंपनियों को देखते हुए इन्होंने क्या किया, पहले खाली यूट्यूब था जो लोगों के साथ रेवेन्यू शेयर करता था, आज भी बहुत अच्छा रेवेन्यू शेयर करता है। अगर आपके पास सब्सक्राइबर हैं, व्यूज हैं, सब कुछ है तो आपको अच्छा पैसा कमाई करने को। उसका मॉडल की देखा देखी Facebook ने रेप्लिकेट किया, उसकी मॉडल की देखा देखी कहीं और सोशल मीडिया ने प्लेटफॉर्म ने किया, और सेम मॉडल की देखा देखी अब Twitter ने किया। तो मेरे काफी दोस्त ये कह रहे हैं कि हम क्या कर रहे हैं, एक्स को अब सब्सक्राइब कर रहे हैं, वेरीफाइड कर रहे हैं। आपको नहीं मिलेगा ठेंगा। क्यों नहीं मिलेगा वो मैं आपको विद प्रूफ दिखाऊंगा। तो मेरा ये एडवाइस है, आपको वहां पे नौ दस हजार रुपया इन्वेस्ट करने से, साल का नौ दस हजार रुपया लगता है, वहां पे पैसा डालने से अच्छा आपको क्या करना चाहिए, ये पैसा संभाल के रखना चाहिए। जब एक्स डॉट कॉम मतलब Twitter के शेयर द्वारा से आएंगे तब आप पैसा उसमें लगाना और पैसा तब आपका बनेगा। अब Twitter ने जो शेयर डीलिस्ट करवाए थे वो तकरीबन चालीस एक डॉलर की रेट पे डीलिस्ट करवाए थे, और अब जब एक्स डॉट कॉम के होंगे वो डबल रेट पे होंगे। कुछ पैसा ये सब्सक्राइबर से खींच चुका, बाकी का पैसा इसने लिस्टिंग से कमाना है, और उसके बाद क्या हो जाएगी, एक्स दोबारा से पब्लिक लिस्टेड कंपनी हो जाएगी। और elon MUSK जो है, जितना कर्जा इसने उठाया था Twitter को लेने के लिए, जितना कुछ इसने किया था, वह सब कुछ क्या करेगा, फ्री करके फिर दोबारा से एक बार जो है नए सिरे से कोई नए बिजनेस को लेने के लिए चल पड़ेगा। तो आपको क्या करना है, आपको पैसा एक नहीं मिलना, आपको रेवेन्यू एक नहीं मिलना, आपको उसमें से शेयर नहीं मिलना। तो जो इन्फ्लुएंसर्स आपके साथ शेयर कर रहे हैं, जो स्टोरीज आपको दिखा रहे हैं, आपको उन स्टोरीज में उस माया जाल में नहीं फंसना। elon MUSK ka माया जाल है, इतनी आसानी से कोई निकलता नहीं है। तो अगर आप फंस गए तो आपको नौ दस हजार का चूना लग जाएगा। अब बड़े बड़े जो लोग हैं जिनके लिए Twitter ने फ्री में उनको ब्लू टिक दिया था, अब वो पैसे दे रहे हैं क्योंकि उनको उससे कमाई होगी। कैसे होगी वो मैं आपको आप दिखाता हूं, आप थोड़ा देखिए, फिर आपको सारी स्टोरी सारी कहानी समझ में आएगी और आपको ठेंगा मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा, ये भी आपको समझ में आ जाएगा क्यों आपको कुछ नहीं मिलने वाला। अब दोस्तों ये देखो इंडिया टुडे में न्यूज छपी है <clears throat> और यही काम है इन्फ्लुएंसर, ये सब इन्फ्लुएंसर्स हैं, मीडिया इन्फ्लुएंसर है, लोग इन्फ्लुएंसर है, बता रहे हैं एक्स ब्लू टिक के पैसे वसूल, Indian Twitter users rejoice as they get get paid in lakhs as ad revenue pay out. लेकिन इसके लिए पेज है, एक पेज क्या है, बता रहे हैं कि तीन लाख रुपए तक का पे आउट हुआ है जब उन्होंने मेंबर, प्रीमियम मेंबरशिप ली। और ये पैसा अपने घर से नहीं देना, ज्यादा से ज्यादा रेवेन्यू लेने के लिए, ज्यादा से ज्यादा पैसा लेने के लिए जो है ये Twitter को करना पड़ेगा, मतलब एक्स को करना पड़ेगा। लेकिन इसको लेने के लिए क्या है, अगर आप लेते हो तो ती आपके पास 500 फॉलोअर्स होने चाहिए। फॉलोअर्स खींचना बहुत मुश्किल बात है, क्योंकि जब तक आप अनटिल एंड अनलेस कुछ ऐसा पोस्ट नहीं करोगे लोग आपको फॉलो नहीं करेंगे। फॉलोअर आपके आ भी गए, तीन महीने में आपको 15 मिलियन इंप्रेशंस चाहिए। 15 मिलियन का मतलब 1.5 CR, डेढ़ करोड़ इंप्रेशंस चाहिए। और आप अगर देखोगे Twitter पे कोई भी पोस्ट डालते हो, कुछ डालते हो, 30 40 50 60 कुछ ऐसे ही व्यूज आते हैं, इंप्रेशंस आते हैं। तो डेढ़ करोड़ इंप्रेशंस तीन महीने में, मतलब 50 लाख इंप्रेशन, कितना काम करना पड़ेगा। अब कौन से आए हैं ये अब बता रहे हैं, देखो नीचे बताया, जैसे एक गब्बर सिंह है, वो बता रहा है कि मुझे दो लाख का पे आउट आया है, काफ़ी सालों से है, काफ़ी पोस्ट्स इनकी होती हैं, नाम कुछ ऐसा इन्होंने लेकर रखा हुआ है जो थोड़ा अट्रैक्टिव है, अपीलेंट है। Twitter इसको बार बार, हालांकि मैं इसको फॉलो नहीं करता इस हैंडल को, लेकिन बार बार इनको थ्रो आउट करता है कि आप इनको देखो और उनसे इनके प्रेशर बढ़ते हैं। जैसे बीइंग ह्यूमर मैथुन इनका भी है, ये भी बता रहे हैं तीन लाख इक्यावन हजार इंप्रेशंस। अब बात है सारी इंप्रेशंस की, यही नहीं है आप फ्री में पैसा बना सकते हो। मतलब यूट्यूब में भी अभी तक कुछ ऐसा इन्होंने नहीं रखा कि आपको पैसे पे करने और तब जाके आपको क्या मिलेगा, उनका एड रेवेन्यू मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं है। How to join the creators program ये बताया हुआ है कि आप कैसे कर सकते हो। आपको सिंपल 15 मिलियन इंप्रेशंस चाहिए, तीन महीने में 500 फॉलोअर चाहिए। और अगर एक्स ने आपको सब्सक्रिप्शन प्रोग्राम में कर लिया, लोग आपको पैसे भेज सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन आपको कोई क्यों भेजेगा। फॉरेन में ये काफ़ी प्रचलन है कि काफ़ी कुछ भेजते हैं, लेकिन इंडिया में अभी तक इतना नहीं है। यहाँ लोग दस रुपये भिखारी को नहीं देते, दस रुपये मंदिर में चढ़ाने से परहेज करते हैं। लेकिन इंडिया में ऐसा नहीं है, काफ़ी कुछ यहाँ पे चेंज है, पैसे का फ्लो उतना नहीं है, लोग इतने अमीर नहीं है जितने फॉरेन में है, उनकी डॉलर में रेवेन्यू नहीं है कि वह पैसे ऐसे पैसे जो है वो करते रहें। यहाँ पे सोशल सिक्योरिटी के नाम पे इतना कुछ नहीं है, सोशल ऑब्लिगेशन के नाम पे इतना कुछ नहीं है। तो यहाँ पे अगर इस चीज़ का बोलोगे, हाँ अगर आपके पास इतने इंप्रेशंस आप निकाल सकते हो 15 मिलियन इंप्रेशन डेढ़ महीने में, तो आपको ये करना चाहिए, जरूर करना चाहिए, इसका पार्टनर प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहिए। आ, पचास डॉलर से ऊपर की आपकी अर्निंग होगी तो आपको पे आउट मिल जाएगा। लेकिन बड़ी बात है इतने इंप्रेशन कहाँ से लाने। अब अगर और भी आप देखोगे, ये तो एक छोटी सी कहानी थी दो लाख की। आ, यहाँ पे बताया गया है कि एंटी ट्रंप कमेंटेटर इनको एक चौबीस हज़ार आठ सौ सतहत्तर, twenty four thousand eight seventy seven dollar का पे आउट मिला है। इनके ब्रदर को चौबीस हज़ार तीन सौ पाँच डॉलर का। आप यहाँ से आप समझ सकते हो। तो elon MUSK का कहना है कि जो इनिशियल पे आउट है वो पाँच मिलियन डॉलर का है। मतलब जो पैसा ये कमा रहे हैं, जो एड रेवेन्यू इनको आ रहा है, अब एडें भी चाहिए। जितनी ज़्यादा एंगेजमेंट इस प्लेटफॉर्म पे होगी, आप सभी को पता है जब Twitter का अधिग्रहण elon MUSK ने किया था तो सारी बड़ी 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 कंपनियों ने ऐड देना बंद कर दिया था, इनको इनको ऐड नहीं दी थी। तो इन्होंने क्या किया, अब वापस एडवर्टीजमेंट का रेवेन्यू लेने के लिए इनको क्या करना पड़ेगा, इनको दिखाना पड़ेगा सबको कि मेरे पास लोग हैं, मेरे पास सब्सक्राइबर हैं, मेरे पास फॉलोअर्स हैं, मेरे पास लोगों की इंगेजमेंट है। इंगेजमेंट कैसी होगी, जब ज़्यादा से ज़्यादा वो ये करेंगे तो आ, लेकिन और ज़्यादा से ज़्यादा ऐड आएगी उसका। अब किस हिसाब से पे आउट आता है वो कह रहे हैं, इसका अभी कोई खुलासा नहीं किया, लेकिन आ रहा है लोगों को। इसीलिए मैंने कहा कि डेढ़ करोड़ इंप्रेशंस और 500 फॉलोअर्स ये नए आदमी के लिए डिफिकल्ट है। अब फॉलोअर्स मेरे पास भी हैं, तीन चार पांच हैंडल जितने भी हैं, 500 से ज़्यादा ही हैं, लेकिन इंप्रेशंस नहीं है। तो मैं क्या है कि मेरे और मेरे को लग रहा है कि अगर मैं इसमें पैसा डालूंगा तो उससे अच्छा मुझे दस हज़ार नौ हज़ार जो भी इनकी सब्सक्राइब सब्सक्रिप्शन फीस है वो मुझे संभाल के रखनी चाहिए। साल दो साल में जब इनका शेयर आएगा मैं उसमें डालूंगा, मेरे पैसे तब भी बन जाएंगे, दो चार पाँच गुना दस गुना तब भी बन जाएंगे। और अगर आप मेहनत कर सकते हो तो आपको, लेकिन इनिशियली अभी दूसरों को देख के, उनके स्क्रीनशॉट को देख के जितने ज़्यादा देखोगे उतने पागल होगे, जितना पागल होगे उतना आपको लगेगा। और उसके बाद सब्सक्राइब करने पे अगर पैसा नहीं आया तो आप डबल पागल हो जाओगे। डबल पागल होने से अच्छा है आपको समझना चाहिए, सोचना चाहिए और उसके बाद जो है यहाँ पे घूम कूदना चाहिए। उसके बाद ज़्यादा से ज़्यादा इंप्रेशन आए। इन्होंने कहा कि अगर कोई कोर्ट केस होता है तो लीगल बिल भी मैं दूंगा, मतलब आप कुछ भी अगर डालते हो और आपका वो जस्टिफाई होता है तो legal bill must promise to pay legal bills of people unfairly treated for posting on the social media site. ये उनके लिए है जिनके फॉलोअर्स ज़्यादा होंगे। मैं और आप कुछ डाल दें और कल को लीगली हमें कोई ज़रूरत पड़े तो कोई नहीं देगा। तो यूट्यूब मेरे हिसाब से अभी भी अच्छा माध्यम है। अगर आप कमाना चाहते हो, आपके पास आवाज़ है, इन्फ्लुएंस है, सब कुछ है, तो आपको यूट्यूब पे घूमना चाहिए, यूट्यूब पे अपनी जो है स्किल्स को डालना चाहिए और वहाँ से आप एक अच्छी अर्निंग कर सकते हो। लेकिन Twitter पे क्या जाना चाहिए, ये इस वीडियो बनाने का मकसद ही ये था कि मैं सभी को बता सकूं कि जितना ल्यूक्रेटिव दिख रहा है उतना ल्यूक्रेटिव है नहीं। अब जैसे जिनके जो बड़े हैंडल्स हैं, shared by X news daily handle, the highest pay out so far is six figures over one एक लाख डॉलर का, एक लाख मतलब सत्तर पचहत्तर लाख डॉलर का जो है पे आउट भी इन्होंने दिया है। जरूर दिया होगा, लेकिन इतना बड़ा बनने के लिए, इतना बड़ा करने के लिए, इतना बड़ा होने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इतना बड़ा पहले अपना नाम बनाना पड़ेगा। और जब आपका इतना बड़ा नाम बन जाएगा तो फिर ये इनकम आपको उस नाम के सामने कुछ भी नहीं होगी। उम्मीद है दोस्तों काफ़ी कुछ आपको समझ में आ गया होगा कि अब आपको Twitter का पार्ट, Twitter ब्लू प्रोग्राम का पार्ट बनना है या नहीं बनना, मतलब एक्स डॉट कॉम का ब्लू प्रोग्राम का पार्ट बनना है या नहीं बनना। इसीलिए दोस्तों ये वीडियो आप मैं खत्म करने ज़्यादा चाहता हूं। अब आपको समझ में लग गया होगा कि हर बिजनेस पॉन्जी स्कीम चला रहा है, लेकिन स्कीम कैसे चला रहा है लीगल वे में। आपको जो करना है लीगल वे में करो, जिस बिजनेस में घुसना है लीगल वे में घुसो। पैसे को डबल ट्रिपल मल्टीप्लाई चार टाइम पांच टाइम दस टाइम करना है लीगल वे में करो। फ्यूचर एंड ऑप्शंस जो है वो लीगल वे में पैसा बनाने का तरीका है। अगर आपको नुकसान होता है, नुकसान को कैरी फॉरवर्ड कर सकते हो, सब कुछ कर सकते हो। और अगर आप लीगल वे में नहीं करते तो वही कुछ होगा जो बाकी स्कीम चलाने वाली कंपनियों के साथ होता है। अब आपने लीगली चलना है, इलीगली चलना है, अपना पैसा कैसे डालना है, किस बिजनेस में डालना है, वो आपकी मर्जी। मेरा काम था आपको समझाना। वीडियो अच्छा लगेगा तो दोस्तों के साथ जरूर शेयर करना ताकि वह भी Twitter को सब्सक्राइब करने से बच जाए, अपना पैसा बचाने में कामयाब हो जाए। क्रिप्टो विद एसबी हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे प्रेजेंट है, Sushant Bakshi हर सोशल मीडिया पे प्रेजेंट है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, लिंक को क्लिक करके फॉलो कर सकते हो। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। अच्छा लगेगा तो थम्स अप दे देना, नहीं लगेगा तो थम्स डाउन दे देना। लेकिन उम्मीद है कि काफी कुछ इस वीडियो से आपको सीखने को मिलेगा। इसी के साथ नमस्कार, जय हिंद।